हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। तो गाइस आज की वीडियो होने वाली है बहुत यूज़फुल उन लोगों के लिए जो अभी Beginners हैं, जिनको नेक कटिंग करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है या नेक कट करते हैं तो Bukram बहुत ख़राब हो जाती है। यूट्यूब पर काफ़ी वीडियो है जिसमें काफ़ी आसानी से बताया गया है कि Bukram पर नेक कैसे कट करते हैं, सिंपल नेक कैसे कट करते हैं, डिज़ाइन के नेक कैसे कट करते हैं। तो आज मैं यहाँ पर थोड़ा सा और डिटेल में बताने वाली हूँ कि आप Bukram पे नेक कट करते हैं तो Bukram ख़राब हो जाती है, बिगड़ जाती है, तो उसके लिए क्या होगा, आप इस तरह के news paper कट कर लीजिए। तो देखिए ये मैंने स्क्वायर पीस में लगभग इस तरह से news paper कट कर लिए हैं और इस तरह के news paper पर आप लगभग दो से तीन दिन प्रैक्टिस करें। उस प्रैक्टिस से फ़ायदा ये होगा आपकी नेक कटिंग में जो भी गलतियां होंगी वो निकल जाएंगी। तो यहाँ पर हमने देखिए इस तरह से news paper ले लिया है और इसको कट कर लिया है। अभी सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो प्रैक्टिस के लिए होते हैं हमारे नेक की, तो उसमें हम सिंपल नेक के ड्रॉ करेंगे। तब हम आगे चलकर थोड़े थोड़े धीरे धीरे डिज़ाइन यानी कटिंग वाले जो हमारे नेक होते हैं वो बनाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ से देखिए news paper को हमने डबल फोल्ड किया है और जो इसकी चौड़ाई है लगभग हमने चार साढ़े चार इंच ले ली है। और जो इसकी लेंथ होगी गाइस, तो गाइस इसकी लेंथ लगभग आठ से नौ इंच ले लेंगे। तो यहाँ पर चौड़ाई और लंबाई हम अपने नेक नेक के हिसाब से लेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ, जो नेक हमारा कट होता है वो हमारे चेस्ट के अकॉर्डिंग होता है, यानी जो हमारी कुर्ती का साइज़ होता है उसी के हिसाब से हम अपना नेक कट करते हैं। तो स्टार्टिंग से मैं आपको बताऊं तो ये थर्टी से लेके थर्टी सिक्स के इंच तक आप ढाई इंच की विड्थ पर नेक कट करेंगे तो यहाँ पर आपके नेक की जो चौड़ाई होगी वो कम ज़्यादा नहीं होगी, वो मीडियम है बिल्कुल। लेकिन अगर आपको थोड़ा और ब्रॉड यानी चौड़ा पहनना है तो आप पौने तीन, तीन इंच अपने नेक की चौड़ाई ले सकते हैं। अब आते हैं लंबाई के लिए, तो लंबाई के लिए भी आप ती, तीस से लेकर छत्तीस तक आप छः, साढ़े छः, सात इंच पर अपने हिसाब से जो आपको नेक की लेंथ रिक्वायर हो वहाँ पर आप ले सकते हैं। तो ना कम ना ज़्यादा, तो यहाँ पर हम साढ़े छः कट करते हैं तो छः तैयार हो जाता है। लेकिन नहीं, आपको थोड़ा डीप पहनना है तो यहाँ पर सेवन पर कट करेंगे तो सिक्स, साढ़े सिक्स, छः इंच पर हमारा नेक तैयार रहेगा। तो इस तरह से आप नेक की ये जो Bukram है हम ले लेंगे। तो देखिए यहाँ पर अगर हमने ढाई कट करना है तो लगभग एक इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे, तो साढ़े तीन इंच पर हम Bukram कट कर लेंगे और तीन करना है तो चार पर कट कर लेंगे। तो इस तरह से हमने अपनी ये जो पेपर है news paper वो ले लेने हैं। तो इस तरह के हमने बहुत सारे पेपर कट करके रख लेने हैं और उन पर हम प्रैक्टिस करेंगे। तो प्रैक्टिस कैसे करनी है, तो देखिए जो भी आपकी चौड़ाई या लंबाई होगी नेक की, पहले यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे। तो मैं सबसे पहले आपको ढाई इंच पर बता देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए ढाई इंच पर इस तरह से हम चौड़ाई में मार्क कर लेंगे। इसके बाद हम लेंथ ले लेंगे। तो लेंथ में मैं यहाँ पर साढ़े छः इंच लूँगी।
और साढ़े छः इंच के बाद नीचे से भी हम ढाई इंच पर इस तरह से मार्क करेंगे और इस तरह से एक बॉक्स बना लेंगे, यानी एक उल्टा एल बना लेंगे। तो इस तरह से ये एल बन जाएगा। और ये चीज़ हमने किस तरफ की, ये हमारी बंद साइड है और ये ओपन साइड है। तो बॉक्स हमारा इस तरफ बनेगा बंद साइड की तरफ। अब हम इसमें नेक कट करेंगे। तो नेक कट देखिए, हम सबसे पहले राउंड नेक कट करेंगे। तो राउंड नेक के लिए हम यहाँ इस तरह से गोलाई दे देंगे। तो ये हमारे नेक की गोलाई इस तरह से आ जाएगी, ये देखिए। और नीचे से मैंने यहाँ से लगभग डेढ़ इंच के बाद गोलाई देना शुरू किया है और इसका कम से कम हाफ से पौन इंच के क्रॉस पर मैंने इसकी गोलाई दे दी है। अब इसके बाद हम आगे की तरफ से लगभग पौन इंच एक्स्ट्रा हम मार्किंग करेंगे। तो गाइज ये जो मार्किंग हमें करनी है न्यूज़पेपर पे ही करनी है अच्छे से समझ के, ताकि हमारा हाथ जो है वो हाथ में कटिंग में और मार्किंग में फिनिशिंग आ जाए। तो इसलिए हम न्यूज़पेपर का इस्तेमाल करेंगे, अपने नेक को ड्रॉ करेंगे। तो इस तरह से हमने ये नेक यहाँ पर राउंड नेक बना लिया है। अब इसकी हम सिंपल कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले आप बाहर की तरफ से कट करें और इसको इस तरह से कट करें। देखिए जहाँ से हम कैंची को छोड़ेंगे वहीं से स्टार्ट करेंगे या हल्के हल्के इस तरह से घुमाते रहेंगे। तो बाहर से हमारा नेक कट हो चुका है। इसके बाद हम अंदर की तरफ से करेंगे। तो अंदर से भी हम आराम से करेंगे और जब हमारी गोलाई शुरू होती है तो उसको हमें कैंची को इस तरह से ऐसे घुमाना है। देखिए इस तरह से। तो इस तरह से हम जब कट करेंगे तो हमारी जो पेपर है या फिर हमारा Bukram है उस पर यहाँ पर कट के निशान नहीं आएंगे, बिल्कुल इक्वली गोलाई से कट होगा और उसी से फिर यहाँ भी कट होगा। तो देखिए ये नेक हमारा गोल नेक कट हो गया और उसमें कोई भी गलती नहीं है। तो इस तरह से आप मार्किंग करें न्यूज़पेपर पर और फिर उस पर इसकी कटिंग करें। तो इस तरह से आप दो से तीन दिन तक इसकी प्रैक्टिस करें अच्छे से, तो आपके हाथ में बिल्कुल फिनिशिंग आ जाएगी नेक कट करने की। तो देखिए इसी तरह से मैंने कुछ और पेपर ले लिए हैं जिन पर मैंने इस तरह से बॉक्स बना लिया है। किसी पे मैंने ढाई का बॉक्स बनाया है, किसी पे तीन का, किसी पे पौने तीन का। तो सभी पर मैंने इस तरह से बॉक्स बना लिए हैं। अब इनमें हम अलग-अलग तरह के नेक कट कर लेंगे। तो देखिए सबसे पहले हमने राउंड शेप किया था, अब हम पान वाला शेप करेंगे। तो जिसे पान वाले के लिए हम यहाँ से लेंगे या नीचे से स्टार्ट इस, इस तरह से रखेंगे और यहाँ से लेकर इस तरह से पान वाले की शेप इस तरह से दे देंगे। देखिए ये वाली शेप हमारी आ गई है। अब मैंने कहाँ से कैसे दी है ये देख लीजिए। यहाँ से लगभग तीन इंच पर, नीचे से तीन इंच पर मैंने चौक को इस तरह से रखा है और यहाँ लाकर मिला दिया है। अब इसी तरह से हम नीचे से भी एक्स्ट्रा ले लेंगे जितनी हमें लेनी है, यानी एक से पौन इंच, इससे ज़्यादा नहीं लेना, बस आप इतना लें और उसके बाद इसकी सिंपली ऐसे ही कटिंग कर लें।
और फिर कटिंग के लिए भी हम बाहर से ही स्टार्ट करेंगे इस तरह से। इसके बाद हम अंदर से कटिंग करेंगे। तो गाइज़ अगर आप न्यूज़पेपर पे अच्छे से दो से तीन दिन तक इस तरह से कटिंग करेंगे और मार्किंग करेंगे तो मैं समझती हूँ आपकी जो नेक कट करने में गलतियाँ हैं वो निकल जाएंगी और इस तरह से आपकी जो प्रैक्टिस है वो बहुत अच्छे से होगी। तो आप न्यूज़पेपर पे ही प्रैक्टिस करें। अब देखिए हम और नेक बना लेते हैं। अब उसके बाद हम ग्लास वाला नेक बना लेंगे। तो ग्लास वाला ये सिंपल नेक बता रही हूँ मैं आपको, जो Beginners आसानी से बना भी लेंगे। तो यहाँ नीचे से देखिए लगभग मैं डेढ़ इंच लूँगी, यहाँ से ओपन होने के बाद ही तीन इंच हो जाएगा। तो इसको ग्लास वाला नेक बोलते हैं। ऊपर से यहाँ से इस तरह से रखकर हम ये वाली शेप इस तरह से मिला देंगे। तो कुछ जगह इसको चकोर भी बोलते हैं और कुछ जगह ग्लास वाला भी बोलते हैं। तो ये ये वाली शेप है, तो ये सिंपल शेप है। तो इसी तरह से हम बाहर से भी ले लेंगे। इसके बाद हम दूसरा नेक कट मार्किंग करेंगे। इसके बाद देखिए हम जो करेंगे स्वीट हार्ट करेंगे। तो उसके लिए क्या करेंगे, हम यहाँ से इस तरह से मार्क कर देंगे, या इसको तीन कोने वाला भी बोलते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ से लगभग तीन इंच लिया है और इसको यहाँ से कोन इस, इसकी यहाँ पर मिलाकर एक चोंच बना दी है। तो ये नेक भी काफ़ी सिंपल और अच्छा लगता है और सिंपल कुर्तियों में बनाने में बहुत ही आसान और इजी होता है। तो इस तरह से हमने ये मार्किंग कर ली है। इसके बाद हम दूसरे नेक की मार्किंग करेंगे। तो देखिए एक होता है हमारा राउंड नेक और एक होता है यू राउंड नेक, यानी उसमें काफ़ी गोलाई होती है। तो उसके लिए भी हमें यहाँ से इस तरह से गोलाई देनी होती है। तो ये यू वाला नेक हमारा बन जाता है। राउंड में ही आता है, पर ये थोड़ा सा इसके जो ये यहाँ पर कॉर्नर होते हैं तो ये अंदर को होता है, और जो हमारा राउंड होता है वो थोड़ा सा इस तरह से होता है, इस तरह से। तो आप देख सकते हैं ये हमारा यू वाला नेक की शेप है और ये हमारे राउंड नेक की है। और इसके बाद भी हम बाहर की तरफ से लगभग हाफ से पौन इंच एक्स्ट्रा मार्किंग करेंगे और उस पर कटिंग करेंगे। तो गाइज़ इसी तरह से बस आपको अपने नेक की मार्किंग करनी है न्यूज़पेपर पे और कटिंग करनी है। अब चलिए हम एक और नेक बना लेते हैं जो बिल्कुल सिंपल नेक में ही आता है। तो उसके लिए क्या करेंगे, हम ऊपर की तरफ लगभग हम दो इंच पर मार्क कर देंगे इस तरह से, और यहाँ से लगभग हाफ इंच पर एक मार्क कर देंगे और इसको यहाँ नीचे यहाँ पर मिला देंगे, देखिए इस तरह से। और इसके बाद हम इसको यहाँ से गोलाई दे देंगे।
तो ये भी सिंपल कुर्तियों में काफ़ी अच्छा बन जाता है नेक, और जो Beginners होते हैं उनको बनाने में भी बहुत ही आसानी होती है। अब बाहर से भी हम लगभग हाफ से पौन इंच एक्स्ट्रा पे मार्किंग करेंगे। तो इस तरह से अब सब हम इन्हीं जो हमने मार्किंग कर रहे हैं हम उनकी कटिंग कर लेंगे। अभी गाइस क्या है कि अभी आपको एक ही बार नहीं करना, एक जो हमारे नेक की शेप है उसकी चार से छः बार आपको बार बार प्रैक्टिस करनी है, बार बार मार्किंग करनी है, बार बार आपको कटिंग करनी है। तो आप इस तरह के काफ़ी सारे इस तरह के पेपर कट कर लें स्क्वायर पीस में और उस पर मार्किंग करें और उसी पर आप कटिंग करें। तो इस तरह से आपकी जो नेक की बनाने में, नेक कट करने में प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी और आपके हाथ में फिनिशिंग भी आ जाएगी काफ़ी। तो उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छे से समझ आ गई होगी और आप इसी तरह से अपना जो नेक बनाने की प्रैक्टिस है वो न्यूज़पेपर पे करेंगे। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरीज है तो कमेंट बॉक्स में पूछें, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करती हूँ। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video.